मैसेजिंग में वाटसेप की बाशाहत को टकर देने के लिए गूगल ने एक नया एप लाँच किया है इस मैसेजिंग एप को कमपनी ने ऐलो नाम दिया है गूगल ने इस एप को गलोबली लाँच किया है और ये IOS और Android दोनों के लिए भी उपलब्ध है गूगल ने 2016 में ही अपनी I.O.Developers Conference में एलो को लाँच करने की बात कही थी इस मैसेजिंग की खास बात ये है कि इसमें अपना सर्च इंजन और गूगल असिस्टेंट है इस एप को इस्तमाल करने के लिए आपको WhatsApp की ही तरह अपना मुबाइल फोन नमबर एड़ करना होगा इस एप को गूगल प्ले से इंस्टॉल किया जा सकता है इसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर पर गूगल एलो सर्च करना होगा एलो की एक और खास बात ये है कि आप इसके अंदर रहते हुए भी गूगल सर्च कर सकते हैं इसके लिए आपको एप के बाहर ब्राउजर पर जाने की जरूप भी नहीं पड़ेगी आप एड़ुरेट गूगल लेकर इस एप के अंदर ही कुछ भी सर्च कर सकते हैं आप इस एप के जरीए अपने मैसेज की समय सीमा भी प्ताय कर सकते हैं यारी कि उस से खास समय सीमा के बाद आपका मैसेज अपने आप गायब हो जाएगा मतलब डिलीट हो जाएगा इसके लावा इस एप में हर देश के हिसाब से कस्टम और स्टिकर्स भी दिये गए हैं हाला कि इस एप में कुछ कमिया भी है आप इस एप से डाकुमेंट्स नहीं शेयर कर सकते साथ ही इसमें वाइस कॉलिंग भी नहीं है अब देखना है कि गूगल का ये एलो वाटसेप को कितनी टक्कर दे पाता है गूगल ने मही में दो नाय मोबाइल एप लाँच करने की घुशना की थी पिछले मही ने गूगल ने वीडियो कॉलिंग एप लाँच किया था और अब चैटिंग एप लाँच किया है देखते रहिए डीबी लाइफ